नमस्कार मैं हूँ प्रभात और आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स क्लैश दोस्तों इस वक्त एक बहुत बुरी खबर निकल के आ रही है IPL से जियां दोस्तों सनराइजर्स हैदराबाद के शांदार प्लेयर विकट कीपर बल्लेबाज रिधीबान साहा कोविट पोजिटीव हो गए है तो निससे तोर पर यह बहुत बुरी खबर है यह अभी खबर के जश्ट निकल के ही आई है और दोस्तों आपको बता दू कि इससे पहले कल एक मुकाबला खिला जाना था यहाँ पे कुलकाता नाइट राइरर्स और आर्सीवी के बीच और उस मुकाबले को रद करना परा था वजह थी दो प्लेयर्स को बीट पोजिटिव हो गए थे कुलकाता नाइट राइर्स की टीम के चाहिए आप बात करें शंदिप वारियर की या फिर वहाँ पे वरुन जगरवर्ती ये दोनों ही प्लेयर को बीट पोजिटिव हो गए थे और इस वजह से कल का मुकाबला रद करना परा था हैत्राबाद और मुंबई की बीच आज मैच होने वाला है वो भी कही ना कहीं सवालों के खेरे में है जिहां दोस्तो आज जो खबर निकल की आरही है वह कही ना कहींस मुकाबले के लिए बहुत ही जादा विकट परिस्तिती पैदा करी बता दो दोस्तों आपको कि हैदराबाद के जो प्लेयर हैं विकट की परबलेवाज रिधिमान साहा के पोजिटीव कुरोना पोजिटीव होने के बाद अब खबरें उठ रही हैं कि निस्चित तोर पे आज का जो मैच है वो र अब गांगुली ने कौनफर्म किया था कि मैचेज जो है आईपील 2020 के वो अब रिसेडिल नहीं होंगे बलकि जो मैचेज जैसे हैं जिस समय पे टैक किये गए हैं उसी के हिसाब से खेले जाएंगे जबकि कोलकाता का जो मैच था कल का कोलकाता और बेंगलूडू का उस पर निकल के आ रही है वो कही न कहीं बहुत ज्यादा मुस्किलों में डालने वाली है इस आईपील को आईपील 2021 का जो सीजन है वो कही न कहीं अब सवालों के घेरे में है दोस्तों आपको अगर यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना साथ ही आप यह इस बात को जरू बेसे लव यू अल